हैं। सबको बोल दे happy republic day, happy republic day.
ये हो गई जी हमारी टेस्टी सी मंचूरियन तैयार।
और सबसे पहला काम है छत में तिरंगा लहराना। गुड मॉर्निंग सभी दगड़ियों होता है प्यार भरो प्रणाम। मैं पूजा भंडारी आ गई हूँ एक नए Vlog के साथ। उम्मीद करती हूँ सब लोग बढ़िया होंगे, मैं भी बढ़िया हूँ। और आप सभी देशवासियों को गणतंत्र दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। बाकी हमारा अभी नाश्ता भी नहीं बना है। और सबसे पहला काम है छत में तिरंगा लहराना। तो छत में चलते हैं, तिरंगा लहरा के आते हैं, उसके बाद करेंगे नाश्ते की तैयारी।
तिरंगा तो हमने लहरा दिया है, पर अभी हवा नहीं हो रही है, इसलिए हमारा तिरंगा थोड़ा सा मुरझा गया है। और धुंध ही धुंध, कोहरा कोहरा देखिए पूरा ऐसे छा रखा है, क्या ही बोलना। और इस बार ना सबकी छतों में सिर्फ श्री राम का झंडा दिखाई दे रहा है और तिरंगा तो किसी के छत में नहीं दिखाई दे रहा है। तो ये भी बेकार बात है, क्योंकि पंद्रह अगस्त के टाइम पे प्रधानमंत्री मोदी जी ने सबको बोला था कि हर घर तिरंगा होना चाहिए, तो उस टाइम सब लोगों ने लगाया और इस बार नहीं बोला तो इस बार किसी ने नहीं लगाया। और अभी सुबह के टाइम पे देहरादून का मौसम कुछ ऐसा हो रखा है, पूरे शहर में बस धुंध ही धुंध दिखाई दे रही है।
आज नाश्ता बनाने में काफ़ी लेट हो गया है, क्योंकि पहले कपड़े वपड़े धोए और आज मायू को भी नहलाया, तो इस चक्कर में थोड़ी सी लेट हो गई है। तो अभी जल्दीबाजी में सब्जी नहीं बनाएंगे, तो अभी मैगी में काम चलाएंगे। और मैगी के लिए यहाँ पे प्याज तो कट गया है और आज तो गाजर भी डालेंगे हम। एक ही टुकड़ा बच रखा नहीं, और भी बच रखे हैं इधर। तो आटा भी मैंने गूँथ लिया है, तो अब मैं जल्दी जल्दी से नाश्ता तैयार कर लेती हूँ। हमारा नाश्ता भी हो गया है और नाश्ता तो क्या, अब लंच का टाइम होने वाला है, साढ़े ग्यारह हो गए हैं अभी। और अभी मैं और मायू ये बाहर पे बैठ के हैं। सबको बोल दे happy republic day, happy republic day. हे। और अभी मायू के दादी और पापा जा के हैं कहीं। और इस पे ना अभी मालिश भी नहीं करी, क्योंकि आज तो धूप ऐसी हो रखी है, बिल्कुल इतनी धूप आ रखी है आज, सूरज दिख भी नहीं रहा है। तो थोड़ी देर बाहर पे वेट करते हैं, अगर अच्छी सी धूप खिल जाएगी तो बाहर पर ही इस पे मालिश कर दूंगी, वरना आग जला के अंदर मालिश करनी पड़ेगी। तो धूप का इंतज़ार करते हैं कि कब तक आएगी धूप।
आज है रिपब्लिक डे, तो रिपब्लिक डे पे आरोही बिनू लोगों की छुट्टी थी। पहले तो हमारे टाइम पे संडे भी रहता तब भी हमें स्कूल जाना पड़ता था, पर आजकल का टाइम पता नहीं कैसा आ गया है कि बच्चों की छुट्टियां कर दे रहे हैं, तो पता नहीं बच्चे कैसे सीखेंगे। तो चलो कोई नहीं, आरोही यहाँ पे रिपब्लिक डे पर डांस करना चाहती है, सुबह से बोल रही थी पर टाइम नहीं मिला, तो अभी करके दिखाएगी आरोही डांस। डिनर का टाइम भी हो गया है, तो आज का डिनर हमारा थोड़ा सा स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज के डिनर पे मिस्टर जी बनाने वाले हैं मंचूरियन। तो मैं तो मायू के साथ रहूँगी, तो देखते हैं कैसी बनती है आज की टेस्टी टेस्टी मंचूरियन। टेस्टी तो मैंने पहले ही बोल दिया है, देखते हैं बाद में टेस्टी होती है या नहीं।
तो ये हमने प्याज और शिमला मिर्च काट ली है मंचूरियन के लिए, और ये यहाँ पे हमने सोयाबीन की बड़ी भी भिगोने के लिए डाल दी है। उससे पहले हमने ये पत्ता गोभी को ग्राइंडर कर लिया था। तो चलो अब बनाते हैं इनके पकोड़े। ये हमने पकोड़े भी बना लिए हैं सोयाबीन और पत्ता गोभी के ग्राइंडर करके उसके पकोड़े बना लिए। थोड़ा इसके लिए मैं अदरक भी कद्दूकस कर लेता हूँ। तो अदरक भी मैंने कद्दूकस कर लिया है। इसमें पड़ेगा ये सॉस और थोड़ा सा सोया। ये मैंने कटोरी में अरारोट डाल रखा है जिससे कि उसकी ग्रेवी बनेगी। ग्रेवी गाढ़ी होती है अरारोट से, तो इसको मिक्स कर लेते हैं। तो जितनी गा-, गाढ़ी करनी हो ग्रेवी को उतना अरारोट हम उसमें डालेंगे। तो चलो इसको घोल लेते हैं। चम्मच से मैंने इसको घोल दिया है। तो ये कटोरी में मैंने अरारोट घोल दिया है और ये देखिए हमने लोहे की कढ़ाई में मंचूरियन तैयार कर लिया है। और इसकी ग्रेवी देखिए ऐसे अरारोट से ग्रेवी गाढ़ी हो जाती है हमारी।
हमारा डिनर भी हो गया है और डिनर जितना स्पेशल था उसकी जितनी स्पेशल डिश थी यानी कि मंचूरियन, तो वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी हो रही थी, क्योंकि मैंने टेस्टी पहले ही बोल दिया था। कि आज के इस ब्लॉग को करती हूँ मैं यहीं पे एंड। उम्मीद करती हूँ आप सबको आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलती हूँ एक नेक्स्ट ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।